एक बार पुनः से आप सभी का हमारे YouTube channel online English में स्वागत है। यह practice set English with easy trick playlist के part 1 पर आधारित है, जिसकी ट्रिक हम ऑलरेडी करा चुके हैं। यदि वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अदरवाइज आप playlist भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज के प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है अब्रिज। आपके पास 3 ऑप्शन दिए गए हैं, अपना सही आंसर सेलेक्ट करें। आपके पास 5 सेकेंड है। सही आंसर होगा शॉर्टेन, छोटा करना, क्योंकि अब्रिज का ट्रिक हमने आपको बताया था। अब्रिज साउंड्स लाइक ब्रिज, और ब्रिज क्या करता है, वो रास्ते को अब्रिज कर देता है, यानी कि शॉर्टेन कर देता है, छोटा कर देता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा, शॉर्टेन, छोटा करना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है diligent. Your time starts now. Diligent, Delhi के जेंट, डिलीजेंट दिल्ली के जेंट। और दिल्ली के जेंट कैसे होते हैं? वो हार्ड वर्किंग होते हैं, डिलीजेंट होते हैं। दिल्ली के जेंट कैसे होते हैं? डिलीजेंट होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है ओबीस, और इसका सही आंसर है वेरी फैट, बहुत मोटा या स्थूलकाय है। ठीक है, और ओबीस का हमने ठीक बताया था आपको, ओ भैंसे। अक्सर हम अपने ऐसे दोस्तों को जो काफ़ी मोटे होते हैं उनको ओ भैंसे बोलते हैं। ठीक है, तो ओबीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड सही होगा, वेरी फैट, बहुत मोटा या स्थूलकाय। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है स्टैगर, और 3 ऑप्शन आपके पास हैं, falter, stay, relax. Stagger, royal stag, और रॉयल स्टैग पीने के बाद आदमी क्या होता है, वो फाल्टर होता है, यानी कि लड़खड़ाने लगता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, फाल्टर, लड़खड़ाना। आज की वीडियो का पांचवा क्वेश्चन है इंसेप्शन। आपके पास 5 सेकेंड है। अब देखिए, इंसेप्शन साउंड्स लाइक रिसेप्शन, और रिसेप्शन कहाँ होता है? रिसेप्शन हमेशा इंसेप्शन में होता है, यानी कि बिगिनिंग में होता है, शुरुआत में होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है पलेसल। अपना सही आंसर सेलेक्ट करें, मैग्निफिसेंट, सिंपल, यूजफुल। इसका सही आंसर होगा मैग्निफिसेंट, आलिशान। ठीक है, पलेसल की ट्रिक हमने आपको बताई थी, पलेसल पलट, और हम ऐसी चीज़ों को पलट के बार बार देखते हैं जो पलेसल हों, यानी कि मैग्निफिसेंट हों। ठीक है, तो पलेसल का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, मैग्निफिसेंट, आलिशान। लेते हैं अगला क्वेश्चन।
ग्रेंचर, सातवां क्वेश्चन है ग्रेंचर, और अपना सही आंसर सेलेक्ट करें। Useless magnificent jump. Grandeur, grand Masti, और ग्रैंड मस्ती मूवी कैसी थी? वो मैग्निफिसेंट थी, शानदार थी, ठीक है। ग्रेंचर से हमने निकाला था ग्रैंड मस्ती, और ग्रैंड मस्ती मूवी वो ग्रेंचर थी, यानी कि मैग्निफिसेंट थी, शानदार थी। आज का आठवां क्वेश्चन है सिंटिलेटिंग, जुटाकर साहस या टिमटिमाता हुआ, और इसका सही आंसर है टिमटिमाता हुआ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फ्यूटिलिटी, व्यक्तिगत अनुभव, इनोसेंट या फिर यूजलेस। यदि आपने सेलेक्ट किया है यूजलेस बेकार, तो आपने बिल्कुल सही सेलेक्ट किया है, क्योंकि हमने आपको बताया था फ्यूटिलिटी यानी फूटी, फ्यूटिलिटी शब्द से हमने निकाला था फूटी, और फूटी हुई चीज़ें क्या होती हैं? वो फ्यूटिलिटी होती हैं, यानी कि यूजलेस होती हैं, बेकार होती हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आज के प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन है इंसेंस्ड, बंदगी, खुशी या फिर क्रुद्ध या गुस्सा। इंसेंस्ड, तो इसका सही आंसर है क्रुद्ध या गुस्सा, क्योंकि हमने आपको बताया था इंसेंस्ड यानी कि इन संसद, और इन संसद यानी कि संसद में क्या होता है, कुछ सांसद एक दूसरे पर इंसेंस्ड हो जाते हैं, क्रुद्ध या गुस्सा हो जाते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।